Hello everyone, welcome to Solitude Education. So friends, समय बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और इस बढ़ते हुए समय के साथ में दुनिया जो है एक डिजिटल रिवॉल्यूशन की तरफ को बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है। आज के टाइम पे अगर मैं civil engineering में बात करूं तो बीबीएस एस्टिमेशन या फिर साइट एग्जीक्यूशन तक ही जो है आपका civil engineering सीमित नहीं है, उससे कहीं आगे जो है आपका civil engineering जो है आपका जा चुकी है। तो मैं आज की वीडियो के अंदर बात करूंगा कुछ ऐसी न्यू टेक्नोलॉजी के बारे में जिनको आप सीख के जो है आने वाले टाइम में अपने करियर को एक नई ऊंचाइयों पर ले जा सकते हैं। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट जो आपकी टेक्नोलॉजी है वो है आपका Building Information Modeling. आपने अभी तक BIM के बारे में जो चीजें सीखी हैं, BIM उससे कहीं आगे जा चुका है। BIM जो है आपका construction industry को डिजिटली ट्रांसफॉर्म करने वाला है और ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि जितने भी रिसोर्सेज आपके construction industry के अंदर यूज होते हैं सारे रिसोर्सेज को जो है लाके एक ही प्लेटफॉर्म पे कनेक्ट कर देता है। सो आप अगर फ्यूचर में अपने करियर को civil engineering के अंदर एक नई ऊंचाइयों पर लेके जाना चाहते हैं तो आप Building Information Modeling आप सीख सकते हैं। उसके बाद आपकी जो नेक्स्ट टेक्नोलॉजी है वो है आपका GIS, Geographic Information System. Basically GIS के अंदर आपका जो है आज के टाइम पे एमटेक भी होती है, पीएचडी भी आप इसके अंदर कर सकते हैं, इंडिया के अंदर भी आप कर सकते हैं, बाहर फॉरेन कंट्रीज के अंदर भी काफ़ी यूनिवर्सिटीज और इंस्टीट्यूट है जो इस टेक्नोलॉजी के अंदर आपको जो है डिग्री और ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन प्रोग्राम चला रहे हैं। GIS बेसिकली क्या है कि आप जो है ये एक ऐसा टूल है, इसकी हेल्प से आप जो है किसी भी लोकेशन की, किसी भी ज्योग्राफिक लोकेशन की जो है आप डाटा को कलेक्ट कर सकते हैं, साथ ही साथ उस डाटा को आप एनालिसिस कर सकते हैं। आपको जो है उस लोकेशन पे फिजिकली जो है आपको प्रेजेंट होने की जरूरत नहीं है। अभी क्या, अब GIS से पहले क्या होता था कि हमें किसी भी लोकेशन की अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए होती तो हमें उस लोकेशन पे प्रेजेंट होना होता था, लेकिन आज के टाइम पे GIS technology को यूज करके आपका जरूरी नहीं है कि आपको उस लोकेशन पे फिजिकली प्रेजेंट होना ही हो। आप इससे जो है construction industry के अंदर आप इससे जो फ्लड फोरकास्टिंग है उससे रिलेटेड डाटा आप एनालिसिस कर सकते हो। आप जो जिस सरफेस पे आप स्ट्रक्चर क्रिएट करना चाहते हो उस सरफेस के डाटा को आप एनालिसिस कर सकते हो। इसके अलावा जो है आप जो माइनिंग वगैरह होती है या फिर जो भी आपका एनवायरमेंटल इफेक्ट हो रहा है आपके अर्थ सरफेस, वो सारी चीज़ें आप जो है रिमोटली ऑपरेट कर सकते हो और उसको कलेक्ट करके डाटा को एनालिसिस कर सकते हो। इसके बाद आपकी जो नेक्स्ट टेक्नोलॉजी है वो है आपका Modular Construction. 28 मार्च 2022 को डीआरडीओ की एक बिल्डिंग को, 7 स्टोरी की एक बिल्डिंग थी, एलएनटी ने मात्र 45 दिन के अंदर उसका कंस्ट्रक्शन किया और इस बिल्डिंग का जो टोटल बिल्टअप एरिया था वो 1,30,000 स्क्वायर फीट जो है इस बिल्डिंग का टोटल बिल्टअप एरिया था। अब ये जो पूरी बिल्डिंग थी जो कि आपका जिसको बनाने में कम से कम 1 से 2 साल का टाइम लगता, उसको एलएनटी ने मात्र 45 दिन के अंदर इसको जो है आपका कंस्ट्रक्ट कर दिया। तो ये पॉसिबल हो पाया Modular Construction की वजह से, क्योंकि Modular Construction एक ऐसी टेक्निक है जिसमें क्या होता है कि आपका स्ट्रक्चर के जो कंपोनेंट होते हैं उनको फैक्ट्री के अंदर पहले से ही आपका कंस्ट्रक्ट कर लिया जाता है और उसके बाद में ऑन साइट लाके उनको जो है आपका असेंबल कर दिया जाता है।
इंडिया, चाइना के अंदर बहुत तेज़ी से ये टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है। इसके अलावा दुनिया के हर एक कोने के अंदर इस टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जा रहा है, तो आप इस टेक्नोलॉजी के अंदर अपना करियर बना सकते हैं। इसके बाद जो आपकी नेक्स्ट जो आपकी टेक्नोलॉजी है वो है आपका VR technology, जिसको हम लोग बोलते हैं आपका Virtual Reality. स्टार्टिंग में जब आपका सॉफ्टवेयर इंडस्ट्रीज आपकी जब एंट्री किया था civil engineering के अंदर, तो सबसे पहले आपके ड्राफ्टिंग सॉफ्टवेयर आए थे जिनमें हम लोग टू डी ड्राइंग्स आपका प्रिपेयर करते थे। उसके बाद में जो है फिर थ्री डी सॉफ्टवेयर्स आए। थ्री डी सॉफ्टवेयर्स के बाद में आ, आपके जो है रेंडरिंग से रिलेटेड आपके सॉफ्टवेयर आए, जैसे आपका एनस्केप है, वीरे है, लुमियन है, जो हमें आपका रियलिस्टिक व्यू प्रोवाइड कराते हैं। लेकिन आज के टाइम पे जो है construction industry के अंदर VR technology भी यूज की जा रही है। इसके अंदर हम लोग जो है आपका ये डिजिटली आपको जो है सारी चीज़ें आप पहले से ही, कोई भी प्रोजेक्ट है उसके सारे कंपोनेंट को आप डिजिटली पहले से ही देख सकते हैं VR technology की हेल्प से। इसके बाद जो आपकी नेक्स्ट है वो है आपका अर्बन प्लानिंग। 2014 के अंदर जब आपका बीजेपी की गवर्नमेंट आई थी तो उन्होंने मैनिफेस्टो में मेंशन किया था कि वो आपका 100 स्मार्ट सिटीज़ का कंस्ट्रक्शन जो है इंडिया के अंदर करेंगे। अब 100 स्मार्ट सिटी का तो पता नहीं, लेकिन धोलेरा के अंदर जो है आपका एक स्मार्ट सिटी, गुजरात में धोलेरा के अंदर जो है आपका एक स्मार्ट सिटी जो है आपका जरूर बन रही है। इसके अलावा दुनिया के हर एक आपका जो कंट्री है सभी के सभी में जो है आज के टाइम पे जो है स्मार्ट सिटी का कंस्ट्रक्शन काफ़ी तेज़ी से हो रहा है, क्योंकि पॉपुलेशन क्या है कि बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और उस बढ़ती हुई पॉपुलेशन को हमें सारी फैसिलिटीज़ जो है आपका प्रोवाइड करानी है, जो कि आपका एक स्मार्ट सिटी ही पॉसिबल कर पाती है। तो अगर आप इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हो तो आप इसके अंदर एमटेक भी कर सकते हो, एम आर्ट्स भी इसके अंदर कर सकते हो, और बीटेक वाले जो है इसमें एम आर्ट्स कर सकते हैं, क्योंकि वो इसके लिए जो है आपका एलिजिबल होते हैं। इसके बाद जो आपकी नेक्स्ट टेक्नोलॉजी है वो है आपका Cloud Collabration. अब ये Cloud Collabration क्या होता है कि क्लाउड मान लीजिए कि किसी एक प्रोजेक्ट पे जो है आपका एक दिल्ली के अंदर एक इंजीनियर काम कर रहा है, सेम प्रोजेक्ट पे जो है आपका यूएसए के अंदर एक बंदा काम कर रहा है और उसी प्रोजेक्ट पे एक यूके के अंदर बंदा एक बैठ के इंजीनियर जो है आपका काम कर रहा है। तो एक ही प्रोजेक्ट पे मल्टीपल लोकेशन से जो है आपका काम हो रहा है। तो दिल्ली का जो बंदा, अगर दिल्ली का जो इंजीनियर है उस प्रोजेक्ट के अंदर कोई चेंजेस करता है तो विद इन अ सेकंड जो है आपका यूके का बंदा और जो आपका यूएसए के जो अंदर इंजीनियर बैठा हुआ है वो भी उस चेंजेस को तुरंत रियल टाइम के अंदर देख सके। तो ये पॉसिबल हो पाया आपका Cloud Collabration की हेल्प से। तो Cloud Collabration जो है आपका विद इन द सेकंड जो है आपका तुरंत डाटा को जो है आपका एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन पे जो है आपका ट्रांसफॉर्म करता है। आज के टाइम पे क्या है कि civil engineering जो है सिर्फ फील्ड पे कंस्ट्रक्शन करवाने तक सीमित नहीं है। ये सारी चीजें जो आपका Cloud Collabration, BIM, ये सारी चीजें इशारा कर रही है कि जो construction industry है वो डिजिटल रिवॉल्यूशन की तरफ आपका शिफ्ट हो रही है। और इस रिवॉल्यूशन में अगर हमें पार्टिसिपेट करना है या फिर हमें अपना करियर बनाना है तो हमें भी वो सारी की सारी टेक्नोलॉजी जो है उसी वे में जो है आपका सीखनी पड़ेगी। तो जितनी भी चीज़ें मैंने आज की वीडियो के अंदर बताई हैं, आप इन सभी आपके अंदर अपना इंडिविजुअल लेवल पे आप अपना करियर बना सकते हैं। आप BIM engineer बन सकते हैं, आप GIS engineer आप बन सकते हैं, Modular Construction के फील्ड में आप अपना करियर बना सकते हैं, VR के फील्ड में आप अपना करियर बना सकते हैं, इसके अलावा जो है आप Urban Planner बन के आप जो है अच्छा खासा जो है अपना करियर जो है बिल्ड कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी टेक्नोलॉजी इन पे आप फोकस कीजिएगा और सीखिएगा। लास्ट में बोलूँगा कि ये टेक्नोलॉजी जो है आप सीख सकते हैं, आपको जिस भी प्लेटफॉर्म पे आपके टेक्नोलॉजी अवेलेबल है वहाँ से आप ये टेक्नोलॉजी जो है आपका सीख सकते हैं। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। Okay, thank you.